Hello everyone and welcome back to Testbook Super Coaching और हम कर रहे हैं science and technology weekly current affairs. इस हफ्ते कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज रही, let's have a look. Crimean Congo haemorrhagic fever एक वायरल डिजीज जो स्प्रेड हो रही है। P B W R S one wheat की एक नई वेराइटी, गिलन बाहे सिंड्रोम जिसके कारण पेरू नेशनल इमरजेंसी स्टेट में है। आईआईटी गुवाहाटी द्वारा डेवलप किया osteo HR net. Science and technology department से एक नई ग्राउंड ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी उभर कर सामने आई, low energy consuming switchable smart windows को डेवलप करने में हेल्प करेगी। एंड इसरो ने अनाउंस किया कि वो एस एस एल वी को पूरी तरीके से प्राइवेट सेक्टर को ट्रांसफ़र करने जा रहे हैं। और एलन मस्क ने इंट्रोड्यूस किया एक्स ए आई। चलिए तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले क्रीमियन कॉन्गो हीमोरेजिक फीवर से, जिसका पैथोजेनिक वायरस है बुनिया विरिडे फैमिली का। वेक्टर यानी कि ट्रांसमिटिंग एजेंट टिक्स हैं, और जब इन्फेक्टेड एनिमल्स के ब्लड के कांटेक्ट में आते हैं तो ये ट्रांसमिट होता है। इसके प्राइमरी होस्ट हैं कैटल, शीप, गोट्स। इसका मतलब कि लाइव स्टॉक इंडस्ट्री से एसोसिएटेड डिजीज़ है। पंद्रह दिन तक इसका सिम्टम रहता है और अनफॉर्चुनेटली इसके लिए कोई वैक्सीन अभी नहीं है। इसके सिम्टम्स की बात करें तो headache, fever, back pain, joint pain, vomiting ये स्टार्टिंग में नोटिस किया जाता है, और जब सिविरिटी बढ़ जाती है तो लीवर फेलियर, किडनी फेलियर और लंग फेलियर भी हो सकते हैं। करेंटली ये यूरोप, अफ्रीका और मिडल ईस्ट के रीजन्स में स्प्रेड कर रहा है। 1944 में क्रीमिया में पहली बार इसको, इसके बारे में एक्सप्लेन किया गया था, इसको डिस्क्राइब किया गया था, और उसके बाद 1969 में कॉन्गो में रिकग्नाइज किया गया। हम आते हैं अगली news, that is from Punjab agricultural university, जिसके department of plant breeding and genetics ने एक दशक की मेहनत के बाद सक्सेसफुली वीट की एक नई वैरायटी डेवलप की, P B W R S one. इसकी खास बात यह है कि इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो बाकियों से काफ़ी कम है। जी आई यानी कि ग्लाइसेमिक इंडेक्स आपको बताता है कि कितना जल्दी जो फूड है वो आपके ब्लड में ग्लूकोज लेवल या मैं कहूँ ब्लड शुगर को इंक्रीज करता है। तो आप देख सकते हैं कि P B W R S one जो है वो बाकियों से काफ़ी कम है उसका G I index, I mean glycemic index.
तो बेसिकली ये टाइप टू डायबिटिक पेशेंट जो होते हैं और वो पेशेंट जो कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस से सफ़र करते हैं उनके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। अगर मैं एडवांटेज की बात करूं तो इसका जो टोटल डाइटरी फाइबर है वो काफ़ी ज़्यादा है क्योंकि इसमें एमाइलोज का कंटेंट हाई है। यहाँ पर मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देती हूँ कि जो स्टार्च होता है उसके दो कंपोनेंट्स होते हैं, एमाइलोज और एमाइलोपेक्टिन। तो एमाइलोज का कंटेंट यहाँ पर हायर साइड में है जिसके कारण डाइटरी फाइबर जो है वो ज़्यादा होता है एंड रेजिस्टेंट स्टार्च कंटेंट इसमें ज़्यादा है। तो यानी कि यहाँ पर जो फाइबर रिच प्रोडक्ट्स हैं वो प्रोड्यूस होते हैं और उसमें कोई अदर से एडिशनल एडिटिव्स की ज़रूरत नहीं होती। हाँ, लेकिन यहाँ पर अगर एक चैलेंज आ रहा है वो ये है इसकी यील्ड 43.18 क्विंटल पर हेक्टेयर इसकी यील्ड नोटिस की गई, जबकि जो ऑन एन एवरेज जो पंजाब में यील्ड आती है वीट की वो होती है 48 क्विंटल्स पर हेक्टेयर। हम आते हैं अगली न्यूज़ पर, that is about Guillain Barre syndrome. इसके कारण जो पेरू है वो नेशनल इमरजेंसी स्टेट में है, यानी कि 90 डेज़ का इन्होंने समय रखा हुआ है सारे स्टेप्स उठाने के लिए, सारे मेजर्स उठाने के लिए, इसको काबू में करने के लिए, सिंड्रोम को काबू में करने के लिए। तो बेसिकली गिलन बाहे सिंड्रोम यानी कि जीबीएस के जो ये केसेस बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, ये एक रेयर न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है जिसमें हमारा ही इम्यून सिस्टम हमारे नर्व्स पे, और बात करें तो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम पे अटैक करता है। पेरिफेरल नर्वस सिस्टम आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम से इंफॉर्मेशन लेकर जाता है, वहाँ तक इंफॉर्मेशन पहुँचाता है। तो इस अटैक के कारण पैरालिसिस की प्रॉब्लम भी हो सकती है। तो जैसा आप देख रहे हैं कि यहाँ पर एक नॉर्मल नर्व फाइबर के ऊपर जो आपको लेयर्स दिखाई दे रही हैं वो माइलिन शीथ है, एक फैटी सब्सटेंस। जब वो हमारे न्यूरॉन के ऊपर प्रेजेंट होता है तो जो सिग्नल ट्रांसमिशन की स्पीड है वो बढ़ जाती है। तो एक अगर कोई नर्व गिलन बाहे सिंड्रोम से अफेक्टेड होती है तो वो माइलिन शीट डैमेज होने लगती है और जो एक्सॉन है यानी कि जो आपके न्यूरॉन का पार्ट है वो एक्सपोज होने लगता है। हम आते हैं अगली न्यूज़ पे, that is from IIT Guwahati, जहां के रिसर्चर्स ने डेवलप किया है AI based framework called osteo H R net, जो कि नी ऑस्टियोआर्थराइटिस सिविरिटी के बारे में एसेस करेगा। तो ऑस्टियोआर्थराइटिस जो है वो हमारे देश के you know एक बड़ी पॉपुलेशन इससे अफेक्ट होती है और जो कि 28% से इंक्रीज हो रहा है।
तो यहाँ पर ऑटोमेटिक एनालिसिस है एक्सरे इमेजेस का, जिसके कारण हम नी ऑस्टियोआर्थराइटिस को एस की सिविरिटी को एसेस कर सकते हैं। जो आज की डेट में हम टेक्निक्स का इस्तेमाल करते हैं वो होती है M R I and C T scans, जो कि थ्री डी व्यू आपके नी जॉइंट्स का दिखाता है। काफ़ी एक्यूरेट डायग्नोसिस होती है, लेकिन इसकी अवेलेबिलिटी बहुत कम है एंड ज़्यादा कॉस्टली होता है। जबकि एक्सरे इमेजिंग जो है वो इकोनॉमिकली भी फिजिबल है और आपके लिए रूटीन डायग्नोसिस के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो यहाँ पर, अ, जो सिविरिटी है आपके जो ऑटोमेटिक जो असेसमेंट है सिविरिटी का कि डिजीज़ का, इसके कारण मेडिकल प्रैक्टिशनर्स जो होंगे उनको सारी इंफॉर्मेशन, अ, बहुत एक्यूरेटली मिलेगी और वो रिमोटली डिसीजन ले पाएंगे। इसके अलावा एक्यूरेट डायग्नोसिस तो हो ही रहा है, साथ में टेलर्ड ट्रीटमेंट प्लान्स भी अवेलेबल होंगे। ऑस्टियो एचआर नेटवर्क फ्रेमवर्क में एक्चुअली, के एल ग्रेडिंग स्केल यानी कि Kellgren and Lawrence grading scale का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि एक्सेप्टेड स्टैंडर्ड है ये पता लगाने के लिए कि डिजीज़ की सेवरिटी कितनी है, उसके लेवल को एसेस करने के लिए। और इसमें हाई रेजोल्यूशन नेटवर्क का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिसलिए, अ, जिसके कारण इसको ऑस्टियो एचआर नेट फ्रेमवर्क कहा जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। This is the news from the Ministry of Science and Technology, जिन्होंने एक नई टेक्निक यहाँ पर, अ, डिस्कवर की है, अ, पता लगाई है to confine liquid crystals by using hierarchical double networks of polymers, जिसके कारण low energy consuming switchable smart windows को डेवलप करने में हेल्प मिलेगी। तो जो ये, अ, पॉलीमर नेटवर्क्स है, इंटरपेनिट्रेटिंग पॉलीमर नेटवर्क्स है, जिसमें हम कह रहे हैं कि डबल, अ, नेटवर्क है, तो ये रिजिड और सॉफ्ट नेटवर्क्स का कॉम्बिनेशन है, जिसके कारण मैकेनिकल, ऑप्टिकल और इलेक्ट्रिकल प्रॉपर्टीज इन्हांस होती है। तो यहाँ पर जो दो कंपोनेंट्स डबल नेटवर्क्स में यूज़ किए गए हैं, उसमें से एक कंपोनेंट लाइट सेंसिटिव है, जो कि लाइट उसको, आ, उसके असेंबलिंग को ट्रिगर करती है, पॉलीमर के नेटवर्क के असेंबलिंग को, और जो दूसरा है वो टेम्परेचर सेंसिटिव कंपोनेंट है, जिसके कारण उसमें जेलिंग होती है, यानी कि ऑर्गेनोजेलेशन, और उसके बाद जो पहला कंपोनेंट है वो उसमें ट्रैप हो जाता है। तो कुछ इस तरीके से इस टेक्निक को यूज़ किया जाएगा।
हम आते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पर। इसरो ने फैसला लिया है कि वो एसएसएलवी यानी कि स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल को प्राइवेट सेक्टर को पूरी तरीके से ट्रांसफ़र करने जा रहे हैं completely, not only manufacturing part but completely, जो कि थ्री स्टेज लॉन्च व्हीकल है जिसका डायमीटर टू मीटर और जिसकी लेंथ जो है थर्टी फोर मीटर है और इसका लिफ्ट ऑफ वेट है वो एक सौ बीस टन के अराउंड। इसकी पेलोड कैपेसिटी पाँच सौ केजी है जो कि लियोस में यानी कि लो अर्थ ऑर्बिट्स में सैटेलाइट को प्लेस करने के कैपेबल है। यहाँ पर एक और चीज़ नोट करने वाली होगी कि दो हज़ार पच्चीस तक अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि जो हमारे देश का commercial satellite launch services sector है वो करीब तेरह बिलियन डॉलर कंट्रीब्यूट करेगा हमारी इकोनॉमी को। और इस फैसले से जिसमें एसएसएलवी को ट्रांसफ़र करने की बात की गई है प्राइवेट सेक्टर को, इससे डेफिनेटली ये ग्रोथ और ज़्यादा एक्सेलरेट होगी। Now coming to the next news, SpaceX founder Elon Musk ने इंट्रोड्यूस किया एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस स्टार्टअप XAI, जिसका मेन ऑब्जेक्टिव है to compete OpenAI's ChatGPT। तो यहाँ पर एआई सेफ्टी को इंश्योर करने के लिए डैन हेंड्रिक्स की गाइडेंस ली जा रही है, जो कि डायरेक्टर हैं centre for AI safety, and he is specialized in analyzing the risk जो कि एआई सिस्टम से एसोसिएटेड होते हैं। And finally a big news, Chandrayaan three. Finally Chandrayaan three ने अपनी जर्नी शुरू कर दी है मून के लिए, और मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं बात करूंगी क्योंकि ऑलरेडी तेरह जुलाई को आकाश सर ने आपके साथ एक बहुत डिटेल्ड वीडियो शेयर की हुई है। Just go through it, this is an important और very important news for you, so just go ahead and watch that video by Akash sir. ठीक है, तो यहाँ पर L V M three, India's heaviest rocket का यूज़ किया गया इसके लिए। So this was all from my side this time. हमारे यूट्यूब चैनल को फॉलो करते रहिए। सुबह छः बजे से सेशन शुरू हो जाते हैं और सात बजे के बाद तक कंटिन्यूसली चलते रहते हैं। और आपके सामने जो यहाँ पर प्रोजेक्ट हो रहा है वो सारी सीरीज़ हैं जो कि आजकल चल रही हैं। This is my Telegram channel Sweta Singh Testbook, आप इसको स्कैन करके भी ज्वाइन कर सकते हैं, तो ज़रूर ज्वाइन करिए क्योंकि अभी बहुत सारे क्विजेज आपके लिए लाइंड अप हैं, फ्री सेशंस जो ऐप पर होते हैं उस पर भी और यूट्यूब, यूट्यूब पे भी। डू सब्सक्राइब द चैनल, ज़रूर करिएगा इस वीडियो को share and like. Thank you everyone, take care, जय हिंद।